दोस्तो 1995 में रिलीज हुई करन अरजुन जैसी मुई आज तक नहीं बन पाई है और साइद आगे बन भी नहीं पाएगी क्योंकि इस मुई की स्टोरी और इमोशन्स ही ऐसी है जिसे देखने के बाद लोग पुनर जनम को सच मानने लगते हैं और आज के इस वीडियो में हम इसी मुई का कुछ बिहांड दा सीन और फैक्ट जानेंगे और दोस्तो साथ ही जानेंगे इस मुई की सूटिंग कैसे और कहा कहा की गई थी और अगर आप भी मुवीज का Behind the Scene देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं करन अरजुन मुवी में जब सारुक खान घोने पर बैठ कर एक बंदू को लेकर अमरेश पूरी को मारने के लिए जाते हैं और इस सीन की सुटिंग राज अस्थान के अलवा डिस्टिक में किया गया था और आप यहां देख सकते हैं इसके सुटिंग के दवरान काफी ज़्यादा धूप पर रही थी और इससे बचने के लिए इसके सुटिंग लोकेशन पर एक वाइट कलर की बोर्ड लगाई गई थी जिससे धूप के इंटल सीटी को कम किया जा सके और दोस्तों साथ ही आप अपने स्क्रीन पर कुछ क्रीव मेंबर को भी देख सकते हैं दोस्तों इस मुही में इस फाइटिंग सीकोल्स को सुट करना काफी ज़्यादा खतरनाक था और इसमें एक्टर को बार-बार पसीने को दिखाने के लिए एस्प्रे का उज़ किया जाता था ताकि यह देखने में बिल्कुल ही रियल फाइट लग सके और दोस्तो इस मुही में क्राउड सीन को दिखाने के लिए गाउं के आसपास के लोगों को ही बुला लिया जाता था दोस्तो यहाँ वाला बिहेंदा सीन उस टाइम का है जब सारुक खान को एक बोडी बिल्डर के साथ फाइट हो जाती है और दोस्तो अगर आप लोगों को यह पता नहीं है तो मैं आपको बता दू इस फाइटिंग सीन को सुट करने के लिए सारुक खान का डबल बोडी का यूच किया गया था और आप इस चीज को अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और इस मुवी में दिवार को बनाने के लिए फोम बाली नकली इटे का यूच किया जाता था दोस्तो अब इस मुवी का अगला बिहनदा सीन में आप सलमान खान को एक बर्डी बिल्डर के साथ फाइट करते हुए देख सकते हैं और इस सीन को सुटिंग करने के दोरान सलमान खान काफी ज़्यादा मुश्किल में पड़ गए थे जिससे उन्हें इस सीन को बनाने में काफी ज़्यादा रिटेक्स देने पड़े थे दोस्तो इस मुवी में एक सीन है जब सारुक खान एक बर्डी बिल्डर को मटके से मारता है और इस सीन की सुटिंग कुछ इस प्रकार से की गई थी अब इस मुवी का अगला बिहेंदा सीन जानने से पहले इसका कुछ फैक्ट जान लेते हैं दोस्तो इस मुवी की कम्पलीट सुटिंग राजस्थान में की गई है और अगर आप लोगों ने करन अरजुन मुवी देखी होगी तो आप सभी को ठाकुर दुर्जन सिंग का हवेली तो याधी होगा जहां वो अपने पतनी और दो सालों के साथ रहा करता था और अगर आप लोगों को यह पता नहीं है तो मैं आपको बता दू यह हवेली अभी भी राजस्थान के अलवट डिस्टिक में मौजूद है और यह आज भी राजस्थान के वन अफ दा फेमस रिजॉट में गिना जाता है और आपको बता दे की करन अरजुन के गाउं को दिखाने के आज भी अजमेर के पुषकर में मौजूद है दोस्तो इस मुवी की डिरेक्टिंग राकेस रोशन के दोरा की गई थी और अगर आप लोगों को यह पता नहीं है तो मैं आपको बता दू उस वक्त के समय में सारुक खान और सल्मान खान को इस मुवी में काम करने के लिए ल और उस दुकान पर अभी भी करन अरजुन का नाम लिखा हुआ है तो दोस्तो यहाँ थी करन अरजुन मुवी के कुछ बिहांदा सीन और इसका कुछ फैक्ट और अगर आप सभी को यहाँ वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्रा कर दिजेगा तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही और जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ